श्री श्रीवाय नमस्तू भियंभग जनू मैं हूँ स्रीवग प्रीती और लेकी आई हूँ आज का नया वीडियो इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ें कमेंट में लिख दीजिए हर हर महा देव और एसा शिवजी का लोगों ने अभी शेक करा जिस दिन करा उपन की तारिक और 26 जुलाई को अगली शिवरातरी सामन के महिने की आ रही है इस बीच में निकाल कर रखना कि तुम टाउन में गए कि अप में गए वो निकाल कर रखना नीचे नहीं गए होगे उपर ही बड़े बड़े तरक्टी की ओर ही बड़े होगे अगर तुक भी आया होगा तो कट गया होगा कस्तवी आया होगा प्रमिट गया होगा बीमारी की आई होगी तो दर्वाजे तक खड़ी रही होगी पर खात नहीं लगने दो चिसने अभी शेक्षर आथा अब फिर कर लो तैयारी 26 पारी को सावन किश्वरात्री शांप सुनात्वजे फिर आ रहा होगी फिर विंदारी फिर साथा कि अगर बेटे को लगता है कि ममी मुझे दुखा गया बहु को लगता है बहुत तकलिप में मेरे बती चल रहे हैं अभी तक विश्वास करा कि नहीं करा तुने अभी तक कथा सुनी कि मुझे कोई मतलब निए तो जब एक ही जगहा पर पिल से नुखृ करता है ना तो वहां का जो सेख होता है ना वो भी तुमारा कुछ ना कुछ सब्सक्तर पड़ने पर काम तो निकाली लेता है नई नई जगा नोंगरी छोड़ छोड़ के जाओगे न तो फिर फिर वो तो नई जवबे नई जवबे तो कौन तुमको पूछ रहा है। अगर एक ही जगा करते रहते करते रहते करते रहते तो वो सेख भी एक नए पूं तुमारे लिए भला सोच लेता। उसेख न सौचकर तुमको उच्छा हाधन करा दे ता अगर एक ही जगा लगे रहते तो उसीत डरा सेख भार अगर कर लिया। मिर भोले तेरी सबसे बढ़िया उम्मीद करते हूं वीडियो आपको अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक कमेंट सेर और सस्क्राइब मैं चैनल मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद